इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी हम लाइव जाएं आपके पास लाइव नोटिफिकेशन आए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके और मेरे चैनल Tech With Krrish में। दोस्तों आज की इस Video में हम बात करेंगे कि Zoom App को हम कैसे permanently delete कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारी खबर आई है कि Zoom App जो है वो सेफ नहीं है। तो अगर आपको भी लगता है कि Zoom App सेफ नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, इसे अनइंस्टॉल करने की बजाय पहले आप इसे permanently delete करें, उसके बाद ही इस ऐप को अनइंस्टॉल करें। तो दोस्तों Zoom App को permanently delete करने के लिए हमें इसकी ऐप खोलने की ज़रूरत नहीं है। हमें क्या करना है, हमें अपना क्रोम ब्राउज़र या आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं मोबाइल या laptop पे उसे खोल लेना है। यहाँ हमें zoom dot U S मतलब जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे हमें साइन इन कर देना है। यहाँ पे दोस्तों हमें अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड डालना है जो हमने Zoom App बनाते वक्त क्रिएट किया था, यानी साइन अप करते वक्त यूज़ किया था। तो अब हम यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड डाल के साइन इन कर लेंगे। तो यहाँ दोस्तों हमने Zoom App में साइन इन कर लिया है। यहाँ मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो यहाँ आप ऊपर टॉप राइट में देख सकेंगे एक प्रोफाइल फोटो यानी ब्लैंक प्रोफाइल फोटो जैसा ऑप्शन है जिस पे हमें क्लिक कर देना है। यहाँ दोस्तों हमें अपना नाम और ईमेल आईडी दिखेगी, इस पे हमें क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं बीच में ग्रीन के नीचे प्रोफाइल लिखा है, इस पे हमें क्लिक कर देना है। यहाँ दोस्तों क्लिक करते ही कुछ ऑप्शंस नीचे स्क्रॉल डाउन हो जाएंगे। यहाँ आप देख सकते हैं नीचे अकाउंट मैनेजमेंट का ऑप्शन लिखा है जिस पे हमें क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे हमें अकाउंट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। दोस्तों अकाउंट प्रोफाइल पे क्लिक करके आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं terminate my account का ऑप्शन आ गया है। यहाँ दोस्तों हमें terminate my account पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमारा अकाउंट जो है वो डिलीट होने के लिए यहाँ पे कंफर्मेशन पूछेगा, यानी ये पूछेगा कि क्या आप सच में अपना अकाउंट permanently delete करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे येस पे क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों ऊपर आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ गया है कि terminate your account success, मतलब आपका अकाउंट जो है वो Zoom App से permanently delete हो चुका है। तो अब मैं अपनी Zoom App खोलूंगा, वहां मैंने इसी ईमेल आईडी के साथ लॉगिन किया था। अब मैं चेक करूंगा कि क्या वहां से वो ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो चुका है। तो यहां दोस्तों आप देख सकते हैं ऐप खोलते ही लिखा हुआ आ गया है कि your session has ended and you need to sign in again. अब दोस्तों मैं साइन इन करके चेक करूंगा कि क्या मेरा अकाउंट सच में डिलीट हो चुका है। तो अब वही ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के आ रहा है लॉगिन फेल्ड, मतलब हमारा अकाउंट जो है वो Zoom App से डिलीट हो चुका है permanently. तो दोस्तों ये तरीका इस्तेमाल करके आप Zoom App से अपना अकाउंट permanently delete कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको video पसंद आई हो।